नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि जब हम रिचार्ज करते हैं, मोबाइल रिचार्ज करते हैं, तो telecom operators को 30 दिन का वैलिडिटी देना चाहिए, पर वो 28 डेज़ का क्यों देते हैं? तो दोस्तों, ऐसा क्यों होता है, चलिए इसके बारे में आपको जानकारी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ फोटो में में देख सकते हैं कि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और जब आप तीन सौ पैंसठ को 28 से डिवाइड करेंगे तो 13.03 आता है, यानी कि हम लोग को 13 बार अपना मोबाइल रिचार्ज करना पड़ता है। इस तरह जो telecom operators होते हैं वो ज़्यादा पैसा कमाते हैं। और दोस्तों, यदि वो थर्टी डेज़ का दे देंगे वैलिडिटी या थर्टी वन डेज़ का दे देंगे तो सिर्फ हम लोग को बारह बार रिचार्ज करना पड़ेगा, तो उनका जो रेवेन्यू होता है वो कम हो जाएगा, इसलिए वो ट्वेंटी एट डेज़ का देते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि जनवरी का महीना इकतीस तारीख का, इकतीस दिन का होता है, तो उसमें से अगर अट्ठाईस आप निकाल देते हैं तो थ्री डेज़ एक्स्ट्रा बच जाते हैं। फरवरी में जीरो है, मार्च में फिर, फिर आपको बढ़ जाते हैं तीन दिन, क्योंकि मार्च का महीना भी इकतीस का होता है, उसमें से अट्ठाईस निकाल दीजिए तो उसमें ती, तीन दिन एक्स्ट्रा बढ़ जाते हैं। इस तरह अप्रैल में दो दिन, मई में तीन दिन, जून में दो दिन, फिर जुलाई में तीन दिन, अगस्त में तीन दिन, सितंबर में दो दिन, अक्टूबर में तीन दिन, नवंबर में दो दिन और दिसंबर में तीन दिन। तो दोस्तों, इस तरह ट्वेंटी नाइन डेज़ एक्स्ट्रा हो जाते हैं, ज़्यादा हो जाते हैं और हम लोग को साल में बारह बार नहीं बल्कि तेरह बार हम लोग को रिचार्ज करना पड़ता है और कंपनी का रेवेन्यू बढ़ जाता है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ जाता है। तो, तो दोस्तों, इस तरह टेली telecom operators ज़्यादा पैसा कमाते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी शुरुआत जो हुई थी वो कोई एक telecom ऑपरेटर था, मैं आपको नाम नहीं बता सकता हूँ, तो उन्होंने की थी और उसको देख के बाकी लोगों ने क्या कहते हैं ये पॉलिसी अपना ली और उनको भी समझ में आ गया कि यदि हम ऐसा करेंगे तो उनका रेवेन्यू जो होगा, प्रॉफिट होगा, वो बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह telecom operators बहुत ही स्मार्टली हम लोग से तेरह बार रिचार्ज करवा लेते हैं। और दोस्तों, जो इंडियंस होते हैं उनके बारे में ये मानना होता है कि वो लोग बहुत ही प्राइस सेंसिटिव होते हैं। ये जैसे एग्जांपल, जो पार्ले बिस्कुट चार रुपये का था, वो उसका प्राइस ज़्यादा बढ़ा नहीं है, चार या पाँच रुपये का है। तो इंडियंस होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्राइस सेंसिटिव होते हैं, पर वो डिटेल नहीं चेक करते हैं। तो दोस्तों, यही इसी का फ़ायदा कंपनियां उठाती हैं। उनको पता है कि इनको प्राइस कम चाहिए, फिर चाहे जितनी बार ही क्यों ना उनसे रिचार्ज करवा लिया जाए। तो कहीं ना कहीं इस बात का फ़ायदा उठाया जाता है और इस तरह कंपनीज ज़्यादा रेवेन्यू कमाती हैं, ज़्यादा पैसा कमाती हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसे लगी ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।